Hello दोस्तों, up2date facts की इंफॉर्मेटिव सीरीज पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि Europe में Ukraine और Russia के बीच इस वक्त जंग चल रही है। काफी अरसे से इस जंग के बादल Europe पर छाए हुए थे और अचानक फट गए हैं। जंग के साथ साथ दोनों देशों के बीच बातचीत भी चल रही है। आखिर Russia Ukraine से क्या चाहता है और Ukraine का वो कौन सा व्यवहार था जिस कारण Russia Ukraine पर हमला करने पर मजबूर हुआ, आज हम इस video में इसी टॉपिक पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस जंग पर बात करने से पहले हम दोनों देशों के इतिहास के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। 1991 से पहले Russia और Ukraine एक ही देश यानी Soviet Union का हिस्सा हुआ करते थे। 1991 में Soviet Union के ब्रेकअप के बाद Russia और Ukraine अलग-अलग देश बन गए, लेकिन फिर भी 2014 तक दोनों देशों के बीच रिश्ते काफी अच्छे थे। Ukraine में नियरली 38% रशियन स्पीकिंग पॉपुलेशन है और बाकी यूक्रेनियन स्पीकिंग पॉपुलेशन है। 2014 से पहले Ukraine में Russia की एक कठपुतली सरकार हुआ करती थी और Ukraine के सभी पॉलिसीज Russia के फेवर में ही बना करती थी। लेकिन 2014 में Ukraine में बहुत बड़े एंटी गवर्नमेंटल प्रोटेस्ट हुए। इसके बाद प्रेसिडेंट विक्टर यानुकोविच की सरकार गिर गई। विक्टर यानुकोविच Russia के फेवर में थे। 2014 के बाद Ukraine की पॉलिसीज में हमें एक शिफ्ट देखने को मिला। अब Ukraine की पॉलिसीज Russia के फेवर में बनने के बजाय यूनाइटेड स्टेट्स और Europe के फेवर में बनने लगी। अब आते हैं इस जंग के कारणों की तरफ। इस जंग का डायरेक्ट कारण है Ukraine का NATO ज्वाइन करने का डिसीजन और इनडायरेक्ट कारण है ईस्टर्न Europe में NATO का एक्सपांशन। अब ये NATO क्या चीज़ है? सेकेंड World War जब खत्म हुई तो Soviet Union पूरे दुनिया पर और खास करके Europe पर एक सुपर पावर के तौर पर छा गया। Soviet Union के प्रभाव से बचने के लिए यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा और वेस्टर्न Europe के 10 देशों ने North Atlantic Treaty Organization NATO के नाम से एक स्ट्रेटेजिक ग्रुप बनाया। प्रेजेंटली 30 कंट्रीज NATO की मेंबर हैं। NATO के गाइडलाइंस में ये लिखा हुआ है कि अगर NATO के किसी एक देश पर हमला होता है तो वो NATO के तमाम कंट्रीज पर हमला माना जाएगा और NATO की तमाम कंट्रीज उस कंट्री को डिफेंड करेंगी। इसी के साथ NATO के गाइडलाइंस में ये भी लिखा हुआ है कि NATO कंट्रीज अपने डिफेंस फोर्सेस को दूसरे NATO कंट्रीज में डिप्लॉय कर सकते हैं और दूसरे वेपन्स भी इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, 1991 से पहले Soviet Union और NATO में हमेशा दुश्मनी रही है। 1991 में Soviet Union के ब्रेकअप के बाद Russia और NATO में ये दुश्मनी चलती आई है। Russia और Ukraine एक दूसरे के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं। अगर Ukraine NATO को ज्वाइन कर लेता है तो यूनाइटेड स्टेट्स Russia के बॉर्डर के करीब अपने फोर्सेस को डिप्लॉय कर सकता है और न्यूक्लियर मिसाइल भी इंस्टॉल कर सकता है। इस बात को Russia अपने लिए बहुत बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट मानता है। वेस्टर्न Europe के कंट्रीज जैसे कि फ्रांस, यूके, स्पेन वगैरह ऑलरेडी NATO के मेंबर्स हैं। Soviet Union के ब्रेकअप के बाद यूनाइटेड स्टेट्स ने Russia को प्रॉमिस किया था कि NATO की मेंबरशिप को ईस्टर्न Europe की तरफ एक्सपांड नहीं किया जाएगा, यानी कि Russia के बॉर्डर कंट्रीज और ईस्टर्न Europe के कंट्रीज को NATO का मेंबर नहीं बनाया जाएगा। लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स ने इस प्रॉमिस को बार बार तोड़ा है। 1991 के बाद ईस्टर्न Europe में 5 बार NATO का एक्सपांशन हो चुका है। 1999 में पोलैंड ने NATO को ज्वाइन किया, 2004 में एस्टोनिया, लैटविया और लिथुआनिया ने NATO को ज्वाइन किया। Russia ने जब इन कंट्रीज के NATO को ज्वाइन करने पर आपत्ति जताई और प्रॉमिस याद दिलाए तो यूनाइटेड स्टेट्स ने पूछा कि प्रॉमिस के डॉक्यूमेंट्स कहाँ हैं।
ये यूनाइटेड स्टेट्स की चालाकी थी कि उन्होंने सिर्फ वर्बल प्रॉमिस किया था और इस प्रॉमिस के कोई भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं था। दोस्तों, आप सभी सोच रहे होंगे कि ukraine को nato ज्वाइन होने से रोकने वाला russia कौन होता है। हर देश को उसके मर्जी के संगठन को ज्वाइन करने की आज़ादी होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं, लेकिन किसी भी देश के रणनीति से किसी और देश को सिक्योरिटी इश्यूज नहीं होने चाहिए। यूनाइटेड स्टेट्स और nato कहते हैं कि russia वर्ल्ड पीस के लिए खतरा है, एग्रेसर है और छोटे कंट्रीज को बुली करता है। लेकिन फिर आप क्या कर रहे हो? आप russia के बॉर्डर के पास जाकर उसके नेबरिंग कंट्रीज को nato ज्वाइन करने के लिए क्यों उकसा रहे हो? इससे वर्ल्ड पीस किस हालत में अच्छी होगी? और रही बुली करने की बात, तो यूनाइटेड स्टेट्स भी यही करता आया है। अफगानिस्तान और इराक की मिसाल आपके सामने होगी। दोस्तों, ना यूनाइटेड स्टेट्स को ukraine की परवाह है और ना russia को। सभी अपना अपना जियोपॉलिटिकल गेम खेल रहे हैं। अगर यूनाइटेड स्टेट्स को किसी छोटी कंट्री की परवाह होती तो वो इस तरह अफगानिस्तान से नहीं भागता। जब russia ने ukraine पर हमला नहीं किया था तब यूनाइटेड स्टेट्स और nato ukraine को बड़े-बड़े आश्वासन दिला रहे थे कि हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे। जब russia ने ukraine पर हमला कर दिया तब nato ने यह स्टेटमेंट दिया है कि हम ukraine में अपनी फौज नहीं उतारेंगे। हम में से कई लोग ये समझ रहे हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स बेवकूफ़ है, एक कॉवर्ड है जो कि ukraine को रूस के हमले से नहीं बचा पाया। लेकिन असलियत में यूनाइटेड स्टेट्स बहुत ही चालाक है। यूनाइटेड स्टेट्स ने अपने दुश्मन russia का एक भी गोली चलाए बिना इतना सारा नुकसान कर दिया है। अब इस जंग में russia के सैकड़ों सैनिक मारे जाएंगे, उसके बिलियंस ऑफ डॉलर्स खर्च होंगे और उसके बाद russia पर जो सैंक्शंस लगेंगे इसकी वजह से रशियन इकोनॉमी को बहुत सारा नुकसान पहुंचेगा। ukraine की हार से यूनाइटेड स्टेट्स को कोई नुकसान नहीं है और अगर बाई चांस ukraine जीत जाता है तो यूनाइटेड स्टेट्स को फायदा ही फायदा है। इससे यूनाइटेड स्टेट्स का एनिमी russia काफी कमजोर होगा। दोस्तों, russia और nato आपस में कभी नहीं लड़ेंगे। ये सभी को पता है कि अगर वो आपस में लड़े तो खुद बर्बाद हो जाएंगे। दोस्तों, ukraine तो इस लड़ाई में बस एक मोहरा बना है। असल लड़ाई तो russia और nato की है। russia का ukraine के ऊपर यह हमला दूसरे कंट्रीज जैसे चाइना के लिए एक एग्जाम्पल बन सकता है। चाइना कल को इसी हमले का एग्जाम्पल लेकर ताइवान पर हमला कर सकता है। जिस तरह आज ukraine की मदद के लिए कोई नहीं आया, कल को ताइवान की मदद के लिए भी कोई नहीं आएगा। दोस्तों, ukraine पर हमला करने से पहले russia ने अपनी कुछ डिमांड्स रखी थी। इंटरेस्टिंग बात यह है कि russia हमला तो ukraine पर करने जा रहा था, लेकिन उसकी डिमांड्स nato और यूनाइटेड स्टेट्स के लिए थी। फर्स्ट डिमांड ये थी कि nato जो भी मिलिट्री एक्टिविटीज ईस्टर्न Europe में कर रहा है वो बंद करे और अपने फोर्सेस को ईस्टर्न Europe से हटा ले। दूसरी डिमांड ये थी कि ukraine को कभी भी nato मेंबरशिप ना दी जाए। और तीसरी डिमांड ये थी कि यूनाइटेड स्टेट्स के जो भी न्यूक्लियर मिसाइल्स Europe में हैं वो उसे डिसआर्म करे। दोस्तों, आप सभी देख सकते हैं कि इनमें से एक भी डिमांड डायरेक्ट ukraine से नहीं की गई है, बल्कि ये डिमांड्स तो डायरेक्ट nato से की गई हैं। यूनाइटेड स्टेट्स और nato दुनिया में बड़े पीस लवर्स बने फिरते हैं, लेकिन जब कुछ करने की बारी आती है तो पीछे हट जाते हैं। अगर ukraine को nato का मेंबर न बनाया जाता तो यूनाइटेड स्टेट्स और nato को क्या बिगड़ता? कुछ भी नहीं, लेकिन फिर भी फालतू की लड़ाई में ukraine को झोंक दिया। यूनाइटेड स्टेट्स और nato कभी स्ट्रेटेजिकली अनइम्पॉर्टेंट देश जैसे कि बांग्लादेश को nato ज्वाइन करने के लिए फोर्स नहीं करेंगे, लेकिन ukraine को सिर्फ इसलिए nato ज्वाइन करने पर उकसाया जा रहा था कि वो Russia का नेबर है और अगर Ukraine NATO ज्वाइन कर लेता है तो Russia के नेबर में बैलिस्टिक मिसाइल्स लाकर इंस्टॉल की जा सकती हैं। आज यूनाइटेड स्टेट्स भारत समेत कई देशों को Russia के खिलाफ स्टेटमेंट देने और स्टैंड लेने के लिए उकसा रहा है, लेकिन भारत Russia के खिलाफ स्टेटमेंट क्यों दे? हमारा खुद का एक जियोपॉलिटिकल स्टैंड है। इस क्राइसिस से भारत जैसे देशों के लिए सीख मिलती है कि हमें जियोपॉलिटिकली आत्मनिर्भर बनना होगा। हम किसी दूसरे कंट्रीज के हथियार के जरिए हमेशा गुजारा नहीं कर सकते। हमें खुद अपने देश में advance tech and military equipments manufacturing सीखनी और इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी। इमेजिन कीजिए अगर चाइना कल को भारत में हमला करता है तो Russia किसका साथ देगा, भारत का या चाइना का? Russia का तो दोनों कंट्रीज के साथ काफी अच्छा रिलेशन है, मुश्किल वक्त में हमारा कोई साथ नहीं देगा। दोस्तों, कोई भी कंट्री जंग करना नहीं चाहती। Russia भी जंग नहीं चाहता था और Ukraine भी नहीं चाहता था, लेकिन कभी कभार Ukraine की तरह जबरदस्ती जंग थोप दी जाती है। ऐसा किसी भी कंट्री के साथ हो सकता है, इसलिए हमें इसके लिए पहले ही तैयार रहना होगा और सुपर पावर बनने की तरफ अपने कदम उठाते रहना होंगे। दोस्तों, Russia Ukraine war पर हमारी ये video आपको कैसी लगी comment करके ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को like करें, share करें और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं अगले video में, धन्यवाद।